कर्नाटक में हाल ही में तीन मुस्लिम छात्राओं द्वारा टॉयलेट में साथी हिंदू छात्राओं की रिकॉर्डिंग करने का मामला सामने आया है। विदेशी फंडिंग, टेरर ऑर्गेनाइजेशन और कम्युनल हेटरेट की कगार पर खड़े राज्य में ऐसी घटना अलार्मिंग है, पर कोई इस पर बात क्यों नहीं कर रहा है? टॉयलेट में हिंदू छात्राओं की रिकॉर्डिंग का ये मामला कर्नाटक के उडुपी का है, वही स्थान जहां से hijab ban को लेकर इंटरनेशनल लेवल पर ऑपरेशन की कहानी फैलाई गई थी। विदेशी प्रोपेगेंडा और धार्मिक कट्टरता का पोषण मोहब्बत की दुकान खोलने वालों के लिए वोट बैंक जरूर है, पर इसने कर्नाटक की स्थिति को भयावह बना दिया है। नमस्कार, मैं himanshi, स्वागत है आपका the pamphlet में। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कर्नाटक के उडुपी में नेत्र ज्योति कॉलेज की तीन मुस्लिम छात्राएं वॉशरूम में साथी हिंदू छात्राओं का वीडियो बनाते हुए पकड़ी गई हैं। रिपोर्ट्स के अनुसार मुस्लिम छात्राओं ने इन वीडियोस को एक व्हाट्सएप ग्रुप पर प्रसारित किया। कॉलेज की प्रबंध समिति ने बताया कि जैसे ही घटना उनके संज्ञान में आई, उन्होंने कार्रवाई की और लड़कियों को निलंबित कर दिया। स्कूल मैनेजमेंट ने बताया कि निलंबन दो कारणों से किया गया है। पहला, टॉयलेट में साथ ही महिला छात्रों की अवैध फिल्मांकन और दूसरा, कॉलेज में मोबाइल फोन लेकर ना घुसने के नियम का उल्लंघन, जो कॉलेज मैनेजमेंट की ओर से बनाया गया नियम है। मुस्लिम छात्राओं द्वारा फोन का इस्तेमाल हिंदू लड़कियों की टॉयलेट में रिकॉर्डिंग के लिए किया गया। खबरों की माने तो इनकी योजना आगे वीडियोस को व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए सर्कुलेट करने की भी थी। ऐसे में प्रश्न उठना लाजमी है कि क्या हिंदू लड़कियों के वीडियोस उन्हें ब्लैकमेल करने के लिए बनाए गए थे? वीडियो सर्कुलेट करने के पीछे मुस्लिम छात्राओं का क्या इरादा था? इसमें और कौन-कौन शामिल है? इन प्रश्नों के जवाब मिलना बेहद आवश्यक है। याद रखिए, पिछली बार जब इनके जवाब नहीं ढूंढे गए थे तो अजमेर में शर्मसार करने वाला रेप एंड ब्लैकमेल कांड सामने आया था, जिसमें 500 से अधिक हिंदू लड़कियों का शोषण किया गया था। बता दें कि उन्नीस सौ बानवे में अजमेर में 500 से अधिक स्कूली हिंदू लड़कियों के आपत्तिजनक वीडियोस के आधार पर ब्लैकमेल करके उनका दुष्कर्म किया गया था। कांग्रेस सरकार के दौरान दबी आवाज में सामने आए मामलों पर पर्दा डालने का नतीजा ये हुआ कि सरकार को जगाने के लिए नवज्योति नामक समाचार पत्र ने युवतियों की आपत्तिजनक तस्वीरें अखबार में छाप दी थी। मामले का मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती तत्कालीन अजमेर के भारतीय युवा कांग्रेस का अध्यक्ष था। वहीं सह आरोपी नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती भी कांग्रेस के नेता थे। ये सभी अजमेर की प्रसिद्ध दरगाह के खादीम परिवार से जुड़े थे। सेक्युलरिज्म के धागे को बचाने के लिए कांग्रेस सरकार द्वारा ये मामला वर्षों से दबाया गया था। ajmer rape case में कांग्रेस सरकार की निष्क्रियता देखते हुए अब कर्नाटक की स्थिति और भी अधिक चिंताजनक लगती है।
karnataka की स्थिति ajmer से अधिक चिंताजनक इसलिए भी है क्योंकि यहाँ टेरर फंडिंग और इसके जरिए होने वाली घटनाओं का एक पैटर्न देखा जा सकता है। राज्य में पीएफआई और सिमी जैसे संगठनों द्वारा फैलाए गए नैरेटिव और हेटरेट से इससे पहले भी राज्य की शांति को भंग करने के प्रयास किए गए हैं। इसे इस प्रकार समझिए कि कॉलेज में नियम के तहत बैन के बावजूद मोबाइल फोन का उपयोग मात्र अनुशासन भंग करने का मामला हो सकता है, पर hijab ban के केस पैटर्न को समझें तो ये संभव है कि इसे भी किसी कारण से ग्लोबलाइज करके ऑपरेशन का तरीका बता दिया जाए। याद हो तो उडुपी में ही hijab ban को लेकर मुद्दा बनाया गया था। मात्र स्कूल यूनिफॉर्म का पालन करने जैसी सामान्य घटना को ऑपरेशन और माइनॉरिटी राइट्स का नैरेटिव देकर इंटरनेशनलाइज कर दिया गया था। दरअसल स्कूल में hijab ban को लेकर मुस्लिम छात्राएं विरोध करती नजर आई थी। इसमें यह भी सामने आया था कि कट्टरपंथी इस्लामी संगठन इन मुस्लिम छात्राओं को अपना समर्थन दे रहे थे। कैंपस फ्रंट ऑफ इंडिया प्रतिबंधी इस्लामी संगठन पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया की छात्रा शाखा hijab विवाद मामले को आगे बढ़ाने के लिए छात्रों और उनके अभिभावकों को उकसा रही थी। हम सभी जानते हैं पीएफआई कई आतंकवादी गतिविधियों में शामिल रहा है और इसका संबंध प्रतिबंधी कट्टरपंथी इस्लामी आतंकवादी संगठन सिमी से भी जुड़ा हुआ है। पीएफआई द्वारा कट्टरपंथी संगठन द्वारा युवाओं को भ्रमित करके आतंकवाद की ट्रेनिंग देने जैसे मामले भी सामने आ चुके हैं। कट्टरपंथी विचारों के प्रसार के लिए महिलाओं का शोषण करना एक स्थापित थ्योरी है जिसका चरमपंथी संगठनों द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। ये राज्य का दायित्व है कि वह इसे शुरुआत में ही ध्वस्त करके सभी के समान सुरक्षा अधिकार सुरक्षित करें। कट्टरपंथी विचारों के प्रसार में महिलाओं के शोषण और इसमें सरकार और कानून की भूमिका आप किस प्रकार देखते हैं, हमें कमेंट बॉक्स पर लिखकर अवश्य बताएं। धन्यवाद।